दोस्तों शाहरुख और सलमान खान जो है बॉक्स ऑफिस और बॉलीवुड की जान, लेकिन इस साल करेंगे आप लोगों को परेशान क्योंकि भाई नहीं आ रहे बन के मेहमान। यानी कि गाइज इस साल ना शाहरुख खान की ना सलमान खान की मूवी नहीं आ रही। और कहीं ना कहीं दोस्तों ऐसा देखा जाता है कि भाई जब जब गाइज ये स्टार बॉक्स ऑफिस में या फिर बॉलीवुड में गाइज कोई मूवी लेके नहीं आते वो साल सुना रहता है। हालांकि ऐसा तो गाइज हुआ नहीं है, काफ़ी साल हो गए हैं, हर साल किसी ना किसी खान की तो गाइज मूवी आती ही आती है। जैसे कि अगर हम लोग दोस्तों देखें 19 में भारत आई, 20 में दबंग 3 आई, शाहरुख खान की भी गाइज जीरो शायद 19 में आई थी, 18 में पता नहीं, लेकिन गाइज मतलब अगर एक का नहीं आता मूवी तो दूसरे का आ जाता है। इवन 2020 में भी गाइज एक मूवी आ गई थी दबंग 3, और 21 में सलमान खान की अंतिम, 22 में दोस्तों लाल सिंह चड्ढा आमिर खान की, 23 में तो आपको पता ही है कि गाइज टाइगर 3, पठान, जवान, डंकी। तो गाइज यहाँ पे कहने की बात यह है कि ये एक ऐसा रेयर साल होगा जहाँ बॉलीवुड के खान आपको तो गाइज देखने को नहीं मिलेंगे। अभी इस साल के लास्ट में आपको सितारे ज़मीन पे आता हुआ दिखाई दे दे तो दे दे, वो इस साल की गाइज गिनती में नहीं आएगा। वो आमिर खान की मूवी है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि गाइज वो टाइम पे बन पाएगी, क्योंकि आमिर खान खुद शायद कह रहे हैं, और वो मूवी शायद पता नहीं फुल रोल होगा उनका या फिर भाई कैमियो वगैरह में होंगे, पता नहीं। लेकिन गाइज कहने की बात यहाँ पे ये है, शाहरुख सलमान तो भाई बिल्कुल नहीं आ रहे इस साल। तो गाइज यहाँ उनकी जो नेक्स्ट साल जो मूवीज़ आ रही हैं उनके कुछ अपडेट दोस्तों यहाँ पे आया है। पिंक विला में दोस्तों एक रिपोर्ट छपा है, उसके अकॉर्डिंग जो गाइज यहाँ पे खबरें हाथ लगी हैं वो हम लोग इसमें दोस्तों आपको बताएंगे दोनों ही मूवी के, क्योंकि गाइज यहाँ पे शाहरुख खान के फैंस पूछ रहे हैं कि भाई नेक्स्ट जो मूवी आ रही है क्या प्रोग्रेस है उसका, क्या कुछ प्री प्रोडक्शन का काम चल भी रहा है या नहीं। और गाइज यहाँ पे सलमान खान की अभी टाइटल अनाउंस हुई है गाइज जिस मूवी का, यानी कि सिकंदर, जो कि उनकी पर्सनैलिटी पे दोस्तों काफ़ी सूट भी कर रहा है, उसके क्या अपडेट है, शूटिंग अगर शुरू होगी तो कहाँ कहाँ किस किस देश में होगी या फिर इंडिया के अंदर ही होगी, लोकेशंस कहाँ के रहेंगे, तो करेंगे इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरीके के वीडियोस मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दरअसल गाइस यहाँ पे बात ऐसी है कि हकीकत में जी गाइस, हकीकत में ये साल थोड़ा सा अधूरा सा रहेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ खान ही नहीं, देखो बॉलीवुड के गाइस तीन पिलर कौन है, सलमान, शाहरुख, आमिर। लेकिन गाइस यहाँ पे बॉलीवुड का एक चौथा पिलर बन रहे हैं। मतलब गाइस कह सकते हैं कि अगर उनकी दो मूवी या फिर तीन मूवी और लगातार ब्लॉकबस्टर हो गई तो समझ लो कि ये चौथे पिलर बन सकते हैं। रणबीर कपूर, जो कि एनिमल के बाद कह सकते हैं कि दोस्तों लोगों के चहीते बन गए हैं। अभी उनकी नेक्स्ट मूवी रामायण आने वाली है, उसके कई गाइस ट्रेमेंडस अपडेट्स हैं, उसके ऊपर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। लेकिन वो भी इस साल नहीं आ रहे भाई, मतलब वो भी 25 या 26 में ही आपको आते हुए दिखाई देंगे। एक संजय लीला भंसाली के साथ उनकी मूवी है और एक रामायण तो है ही। अब ये रामायण 25 में आए, आएगी दिवाली में बताया जा रहा है। अब क्या गाइस बन सकती है, क्योंकि बहुत बड़े बजट की ये मूवी है। तो ये भी नहीं आ रहे, वो भी नहीं आ रहे, खान्स भी नहीं आ रहे, तो कैसे चलेगा इस साल गाइस हिसाब किताब वक्त बताएगा। हालांकि पुष्पा, कल्कि, साउथ की कई मूवी, कंगुआ, इंडियन 2, इवन दोस्तों यहाँ पे भूल भुलैया थ्री भी है। देखते हैं आगे क्या होता है, सिंघम को कौन भूल सकता है। तो देखते हैं गाइस बिना खान की ये साल कैसा गुजरता है, क्योंकि अगर हम लोग 2023 की बात करते हैं तो गाइस वो साल बॉक्स ऑफिस के हिसाब से बॉलीवुड का सबसे बेस्ट साल रहा है भाई। पांच मूवी, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, मे बी मेरे ख्याल से गाइस चार मूवी 500 करोड़ रही थी ना, या पांच रही थी, रुक जाओ। आ, पठान ने शुरुआत किया, फिर गदर बीच में आया, एनिमल, जवान, हाँ चार मूवी थी और लगभग 300 करोड़ के करीब टाइगर भी पहुंची थी, वर्ल्ड वाइड 500 करोड़। तो गाइज अच्छा साल था, बहुत अच्छा साल था। और गाइज जहां तक अगर हम लोग ग्रॉस कलेक्शन की बात करते हैं तो अराउंड 6000 करोड़ का गाइज कुछ टर्नओवर उठा था, 6000 करोड़ का गाइज बॉलीवुड का, बहुत ग्रेट साल था। लेकिन इस साल गाइज कह सकते हैं कि ये मामला बहुत ही आ, स्लो है, क्योंकि ऑलरेडी गाइज जनवरी, फरवरी, मार्च ये चौथा महीना चलता हुआ दिखाई दे रहा है और किसी भी मूवी ने 300 करोड़ का दोस्तों नेट में आंकड़ा नहीं छुआ और वर्ल्ड वाइड 500 करोड़ तक भी गाइज मामला किसी भी मूवी का नहीं गया। अभी हम लोग बॉलीवुड तो छोड़ दो, साउथ की भी अगर कोई मूवी ले ले तो नहीं हुआ किसी भी सिंगल मूवी का। तो गाइज यहाँ पे अब 25 में आंधी आएगी, तूफान आएगी। ना केवल गाइज यहाँ पे सलमान खान की मूवीज़, इवन बड़ी बड़ी मूवीज़ लाइक आपका टॉक्सिक, रॉकिंग स्टार यश की मूवी भी है, इवन रामायण अगर आ गई तो अच्छी बात है, इवन गाइज वार टू भी 25 में आ रही है। बहुत सारी मूवी है भाई 25 में। लेकिन यहाँ पे सलमान खान और शाहरुख खान की मूवीज़ का लोगों को ज़्यादा क्रेज रहता है। तो गाइज़ यहाँ पे शाहरुख खान के अपडेट्स नहीं आ रहे तो फैंस परेशान हो रहे हैं। तो गाइज़ यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग खबरें हाथ लगी है शाहरुख खान की मूवी से रिलेटेड। तो गाइज़ देखो यहाँ पे हम सबको पता है कि शाहरुख खान की एक मूवी आ रही है जिसका नाम है किंग, जो कि उनकी पर्सनैलिटी में दोस्तों शूट कर रहा है। देखो भाई शाहरुख खान को टैगलाइन मिला है किंग, लेकिन अभी तक गाइज किंग टाइप की तो कोई मूवी उनकी आई नहीं है, मतलब जिनके टाइटल में किंग लिखा है। तो यहाँ पे खबर हमने गाइज आपको पहले ही दे रखी है कि सुहाना खान के साथ वो एक मूवी ला रहे हैं जो कि एक एक्शन थ्रिल मूवी होगी, जिसको सुजॉय घोष गाइज करेंगे डायरेक्ट। और सुजॉय घोष और सलमान माफ़ करना शाहरुख खान का गाइज काफ़ी अच्छा बॉन्ड है, इन्होंने काफ़ी अच्छी अच्छी मूवीज़ बनाई हैं। अमिताभ बच्चन के साथ बदला उनका गाइज एक बेहतरीन पेशकश थी एज अ प्रोड्यूसर। तो अभी ये सुहाना खान को गाइज थिएट्रिकल डेब्यू देंगे शाहरुख खान विथ खुद गाइज उस मूवी में होते हुए दिखाई देंगे और कहीं ना कहीं वो अपनी बेटी को ट्रेनिंग देंगे। मतलब गाइज यहाँ पे कह सकते हैं कि एक प्रोटेक्टिव डैड जो होता है वैसा गाइज इसमें कुछ होने वाला है। हालांकि एक्शन होगा, सरवाइव करेंगे दोनों मिलके गाइज, यहाँ पे गुंडों की पिटाई वगैरह होगी, तो ऐसा कुछ सीन सिनारियो है। कुछ लोग बोल रहे हैं कि ये किसी हॉलीवुड की मूवीज़ का रीमेक है। अभी गाइज मुझे नहीं लगता कि यार शाहरुख खान को किसी मूवी का रीमेक करना चाहिए। और गाइज अगर हम लोग यहाँ पे बॉलीवुड की हिस्ट्री देखते हैं तो बाकी स्टार्स ने खूब भाई यहाँ पे रीमेक किया है। इवन क्या ही झूठ बोलूँ, सलमान खान ने भी गाइज कई रीमेक्स हॉलीवुड के, बॉलीवुड साउथ के किए। इवन गाइज यहाँ पे अक्षय कुमार ने भी किए हैं। अगर हम लोग और स्टार्स की बात करते हैं, अजय देवगन तो गाइज अभी इस साल भी किया है। तो रीमेक बहुत करते हैं गाइज यहाँ पे अदर स्टार्स, लेकिन शाहरुख खान की रीमेक्स बहुत कम रहती है गाइज, बहुत कम, 0.1%।
Original guys story Shahrukh Khan ज़्यादा करते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं। तो गाइज यहाँ पे किंग मूवी रीमेक होगी या नहीं लेकिन नहीं पता, लेकिन यहाँ पे वो 2025 में आपको हाजिरी लगाते हुए दिखाई देंगे। और ये जो मूवी है यानी कि किंग, इसका प्री प्रोडक्शन का काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। मे बी गाइज समर मई जून में इसकी गाइज जो शूटिंग है वो फ्लोर में शुरू हो जाएगी और ये मूवी आपको 2025 के सेकंड हाफ में आता हुआ दिखाई देगा। और मोस्ट प्रोबेबली चांस है मे बी शायद गाइस 15 अगस्त का वक्त हो या फिर शायद दिवाली का। हालांकि दिवाली में तो रामायण आ रही है, देखते हैं कब आएगा, लेकिन 25 में शाहरुख खान हाजिरी लगाएंगे। अब ये मूवी क्या गाइस जवान पठान टाइप की होगी, वैसा एक्शन होगा, या फिर ये सिर्फ और सिर्फ सुहाना खान को एज आ मतलब गाइस यहाँ पे डेब्यू करवाने के लिए शाहरुख खान ऐसा कर रहे हैं, वक्त बताएगा। लेकिन गाइस यहाँ पे इसके टाइटल से रिलेटेड एक खबर हाथ लगी है, साजिद नदियादवाला ग्रैंडसन जो कि सिकंदर बना रहे हैं भाई सलमान खान के साथ, उसका भी अपडेट दूंगा, रुको ज़रा सब्र करो। बात ऐसी है कि किंग जो मूवी है जो गाइस रेड चिलीज एंटरटेनमेंट बनाना चाहती थी, चाहती है, बनाना चाहती क्या है, बनी तो रही है, वो टाइटल पहले इन्हीं के पास थी, साजिद नदियादवाला ग्रैंडसन हाउस के पास। तो गाइस यहाँ पे शाहरुख खान ने रिक्वेस्ट की और अपना नाम जो कि आपको पता है कि वो किंग खान है, उसको गाइज मतलब उनके कॉपीराइट से मतलब इन्होंने गाइज कह सकते हैं कि छुड़वाया छुड़वाया क्या है, रिक्वेस्ट किया है और भाई दोस्त हैं, तो गाइज यहाँ पे वो अब नाम इनको मिल गया है, तो ये लोग मूवी बना रहे हैं। मूवी की जो शूटिंग जल्द शुरू होगी। देखते हैं कि गाइज सुहाना खान क्या करती है। उनकी आर्चीज जो मूवी थी उसमें तो गाइज उसने इंग्लिश इंग्लिश बोल के पता नहीं कहाँ से क्या कर दिया। अब देखते हैं कि गाइज वो आ, किंग मूवी में क्या करती है। देखो भाई इंडियन ऑडियंस है तो हिंदी तो इंग्लिश तो बोला ही मत, नेचुरल एक्टिंग दिखाओ, नेचुरल, तभी आप लोग चहीते बनोगे इंडियंस के, नहीं तो फिर जाओ विदेश। तो गाइज ये कुछ बात थी। अभी बात करते हैं यहाँ सेकंड मूवी यानी कि ए आर मुरुगदास साजिद नदियादवाला ग्रैंडसन की गाइज मूवी सिकंदर, जिसमें सलमान खान होंगे सिकंदर। क्या बॉक्स ऑफिस के सिकंदर बन पाएंगे 2025 के? क्योंकि 2025 में कंपटीशन बहुत तगड़ा है। इस साल अगर कोई मूवी 500 करोड़ नेट कर दे तो वो लिख के दे दूंगा कि सबसे ज़्यादा गाइस कमाई करने वाली मूवी वही होगी, क्योंकि ज़्यादा मूवी नहीं है भाई, ज़्यादा मूवी है ही नहीं। लेकिन उस साल अगर आपको सबसे ऊपर जाना है तो आपको 600 करोड़ तो कमाना होगा। मैं ये गाइस बैठ के कहना चाहता हूँ कि 2025 में कई मूवीज़ 600 करोड़ का गाइस जो सिस्टम है उसको पार करेगी। इसमें सबसे ऊपर नाम है वार टू, रामायण अगर आ जाती है, और सिकंदर। किंग मूवी का क्या होगा वो वक्त बताएगा, क्योंकि यहाँ पे रिपोर्ट्स का कहना है कि वो गाइस शाहरुख खान की मतलब पूरी तरीके से गाइस मूवी नहीं होगी, वो इंट्रोड्यूस कर रहे हैं अपनी बेटी को। देखते हैं कि गाइस क्या होता है, लेकिन रोल तो है भाई, शाहरुख खान तो आ रहे हैं ना साक्षात, तो देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन सिकंदर से रिलेटेड दोस्तों अगर मैं आपको कुछ अपडेट्स दूं तो सिकंदर मूवी जो है सलमान खान के गाइस नाम के ऊपर, मतलब उनके पर्सनैलिटी के ऊपर काफ़ी गाइस जो टाइटल है वो शूट कर रहा है और मैं इस मूवी के लिए काफ़ी एक्साइटेड हूँ। ईद में आ रहे हैं गाइस। मैं एक चीज़ और आपको बताऊंगा इस वीडियो में, हालांकि ये टॉपिक से थोड़ा हटके हो रहा है, लेकिन गाइस देखो सलमान खान ने किसी का भाई किसी की जान ईद 2022 में लाया, आपको पता है, माफ़ करना 23 में लाया। मूवी ने गाइस उतना कोई अच्छा कलेक्शन नहीं किया। हाँ अलग अगर अगर हम लोग बड़े मियाँ छोटे मियाँ और मैदान के गाइस कंबाइंड कलेक्शन भी आपको जोड़ के बताएं ईद वाला, तो वो भी गाइस किसी का भाई किसी की जान का ईद ईद से कम ही है। लेकिन अगर 2023 में भाईजान ने गाइज किसी का भाई किसी की जान रिलीज़ किया, तो मुझे लगता है कि इस साल वो नहीं आ रहे थे, तो टाइगर थ्री अगर इस साल वो गाइज रिलीज़ करते, बिल्कुल सूखा साल, ईद सलमान खान का गाइज किस्मत पलटता है, तो मुझे लगता है कि ईद में अगर टाइगर थ्री आती है तो गाइज हज़ार करोड़ निकाल के जाती है। हालांकि अगर हम लोग देखें तो मूवी गाइज हिट का वर्डिक्ट चुरा के गई है, क्योंकि मूवी का जो कलेक्शन है ऑलमोस्ट 300 करोड़ दोस्तों नेट में रहा है, 200 लगभग संतानवे करोड़, 297, 300 करोड़ ही मान लो, वर्ल्ड वाइड लगभग 490 करोड़ कुछ ऐसे रहा था। तो ये गाइज एक गलती कर दी, नहीं तो मूवी गाइज बहुत अच्छा पोटेंशियल रख रही थी कमाने का। जब ये मूवी रिलीज़ हुई थी, एक तो दिवाली के दिन रिलीज़ कर दिया, फिर उसके बाद दोस्तों वर्ल्ड कप के मैच, वही टी ट्वेंटी के, और ऊपर से इंडिया इतना अच्छा परफॉर्म करी, तो गाइज काफ़ी ऐसे चीज़ थे जो टाइगर थ्री के गाइज लेके गाइज बुरा हुआ। बाकी अगर गाइज यहाँ पे हम लोग बात करते हैं सिकंदर की शूटिंग के अपडेट्स के, तो भाई मई अगले महीने से गाइज शुरू हो रही है। तो बताया जा रहा है, अगर मैं गाइज यहाँ पे आपको अपडेट्स दूँ कि किस किस कंट्री में गाइज इसकी शूटिंग होगी, तो पुर्तगाल में होगी, इवन यूरोप के गाइज कई कंट्रीज़ में इसकी जो शूटिंग है ये होगी। अब इराक, अफगानिस्तान, वैसे गाइज मतलब आतंकवाद या फिर देश को खतरा है, इस टाइप की मूवीज़ से लोग ऊब गए हैं। तो मुझे लगता है कि गाइज ये जो मूवी होगी ये कुछ अलग टाइप का सिनेमा होगा, और ये जो सिनेमा है गाइज ये हर पर बदल रहा है। आप लोग बड़े में छोटे में देख सकते हो कि कैसे इंडिया को तबाह करने के लिए गाइज एक साइको आया था, लेकिन उसमें भी गाइज वही सब चीज़ देखने को हमें मिला। हालांकि देखो भाई वैसे पाकिस्तान का इन्वॉल्वमेंट तो नहीं था, लेकिन लास्ट में तो पाकिस्तान घुस ही गया ना भाई। तो कहने की बात यह है कि सिकंदर में गाइज मुझे लगता है कि साजिद नडियादवाला ग्रैंडसन को थोड़ा गाइज सतर्क हो रहना पड़ेगा, सलमान खान को भी। हालांकि यहाँ पे ए आर मुरुगादॉस गाइज कह सकते हैं कि बहुत तगड़ी मूवी बनाते हैं। तो देखते हैं इस बार देशभक्ति होगा या फिर मामला कुछ और। बताओ आपका क्या कहना है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।